दूंद लो गाइस वेलकम बैक टू माइ चैनल यहां मैं आपसे शेर कर रहे हूं कि आप 5 वट में कैसे खुद और कर सकते हैं तो चलिए वीडियो के श्टार्ट करते हैं यहां मैं सबसे पहले लैखमी का siitty cream यूज करे हूँ आप खोई भी be be a sgi fatty cream ही यूज करें कि क्यूं कर्मी में सबसे best be be a sg cream ही होता है तो अब इससे पहले अच्छे से mix करें फिर आप अपनी finger tip से गालों में डॉट डॉट करकी लगाए फेस, चेक, चिन और हाँ गले में लगाना ना भूले और आप अपने गले में भी लगाए और ब्योटी ब्लेंडर में पहले आप मिस्ट स्प्रे करें मैं यहाँ पर कुट वाइप्स का रोज ही मिस्ट स्प्रे यूज़ कर रही हूँ आप कोई सा भी कर सकते हैं इसे यूज़ करने के बाद ब्लेंड एजी हो जाता है तो आप एजली ब्लेंड कर सकते हैं अपनी बीबी या सीसी क्रेम को ब्लेंडिंग सबसे जादा इंपॉर्टन पार्ट है मेकप का अगर आपका मेकप अच्छे से ब्लेंड नहीं तो वो काफी जादा केकी लगता है तो आप अच्छे से ब्लेंड करें फेस पे और निक पे मैं स्पेशली ब्लेंडिंग में बहुत जादा टाइम देती हूँ ताकि मेरा मेकप फ्लॉलेस लगे अब मैं गुर्वाइब्स का रोज हिप मिस्ट अपने फेस पे स्प्रे करूंगी मेकप को सेट करने के लिए क्योंकि समर स्टार्ट हो गया है तो हमें पसीनी की प्रॉब्लम बहुत जादा होगी इसलिए मिस्ट यूज करना बहुत ज़रूरी अपनी मेकप को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे फेस पेस कैनेडा का काजल यूज कर रही हूँ ऐस लाइनर आप मैं यहाँ पे मेबलिन का यूज करूंगे यह मसकारा काफी अच्छा है अपके लैसेश को काफी आद तक वाल्यूम देता है तो अपने दोनों मसकारा लगाएं और आप देख सकते हैं कि मेरे कितने ज्यादा वाल्यूम लग रहे हैं मेरे लैसेस पे अब मैं यहां लिप्स्टिक के लिए एन्वाइएक्स पाउडर पर फ्लिपी यूज करूंगी यह लिप्स्टिक आपको एजली नाइका पर मिल जाएगा तब वहां से परचीज कर सकते हैं काफी अच्छा लिप्स्ट सा बिंदी लगा रही हूं और आप इसे एजली पांच पर में क्रियेट कर सकते हैं बस मैं यहां पर अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगी देन प्लीज लाइक सेयर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाबाई